Welcomes you all to the first class on 66th BPSC PT. अब इसके लिए कुछ डूज एंड डोंट्स है, आपको जरा हम बता दें और आप लोग भी इसी तरह से कोशिश कीजिएगा। तो क्या है डूज एंड डोंट्स, उसको पहले ध्यान रख लिया है कि सबसे पहले सबसे पहले जो है बच्चों, आप अलग-अलग रजिस्टर बनाइएगा। सबसे पहले आप लोग अलग-अलग रजिस्टर बनाइएगा। एक बनाइएगा इंडिया, एक इंडिया पे और बिहार पे। एक रजिस्टर रहेगा आपका इंडिया और बिहार पे। आपका जो अभी का नोट्स रहेगा, आपका जो अभी का नोट्स रहेगा और जो आपका अभी का हम लोग जो नोट्स बनाएंगे, जो कि क्लास के डिस्कशन के अलावा आपके पास जो हम लोग पीडीएफ में नोट्स भेजेंगे और टेस्ट सीरीज जो आपका होगा, टेस्ट सीरीज में जो क्वेश्चन होगा उसका सिर्फ स्टेटमेंट आप जो है अपना नोट्स आप बनाएंगे। तो एक रजिस्टर इंडिया और बिहार पे रखिएगा, जिसमें कि हम लोग बेसिक इंफॉर्मेशन, मूलभूत सूचनाएं रहेगा। दूसरा रजिस्टर आप हिस्ट्री, हिस्ट्री यानी इतिहास, और इतिहास के लिए आप तीन रजिस्टर बनाइएगा। एक प्राचीन भारतीय इतिहास, दूसरा आपका मध्यकालीन इतिहास और तीसरा आपका मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री, आधुनिक भारतीय इतिहास। तीसरा रजिस्टर आप लोग बनाएंगे वर्ल्ड हिस्ट्री पे। तीसरा रजिस्टर बनाएंगे आप लोग वर्ल्ड हिस्ट्री पे। चौथा रजिस्टर आप बनाएंगे भूगोल, भूगोल यानी ज्योग्राफी पे, यानी ज्योग्राफी पे। और ज्योग्राफी पे आप तीन रजिस्टर बनाइएगा। एक रजिस्टर रहेगा भूगोल का सिद्धांत, एक होगा भूगोल का सिद्धांत, प्रिंसिपल्स ऑफ ज्योग्राफी, दूसरा होगा इंडियन ज्योग्राफी, भारतीय भूगोल, तीसरा होगा वर्ल्ड ज्योग्राफी, और पांचवा बनवाइए, बनाइएगा आप लोग बिहार का भूगोल, बिहार का भूगोल पे आपका एक रजिस्टर होना चाहिए। फिर बिहार का इतिहास के लिए एक अलग रजिस्टर होना चाहिए। इसके अलावा इसके अलावा इसके अलावा आपका सातवां रजिस्टर होना चाहिए पॉलिटी में, पॉलिटी में राज व्यवस्था पे, राज व्यवस्था पे, और इसमें भी आप अलग-अलग कर दें इंडिया का और बिहार का। फिर आपका आठवां होगा इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स एंड इकोनॉमी, यानी अर्थशास्त्र एवं अर्थव्यवस्था, और ये भी आपका दो पार्ट में रहेगा, इंडिया और बिहार, इंडिया और बिहार। ठीक है बच्चों। फिर आपका नौवां रहेगा साइंस एंड टेक्नोलॉजी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, और दसवां रहेगा आपका करंट अफेयर्स यानी कि सामयिकी। और करंट अफेयर्स सामयिकी में भी आपका दो पार्ट रहेगा, एक रहेगा इंडिया का और एक रहेगा आपका बिहार का। तो आप चाहे अलग-अलग रजिस्टर बनाएं, चाहे आप अलग-अलग, चाहे आप अलग-अलग रजिस्टर बनाएं, चाहे आप, चाहे आप अलग-अलग रजिस्टर बनाएं, चाहे अलग-अलग पेपर बनाएं, चाहे अलग-अलग फाइल बनाएं, लेकिन इतने पार्ट में आप जो है व्यवस्थित कीजिए। तो पहला आपका होगा कि जो हम लोग क्लास में बात करते हैं उसका नोट्स भी भेज दिया जाएगा, आपको पीडीएफ भी भेज दिया जाएगा, लेकिन बहुत सारा चीज़ होता है जो कि हम लोग शायद ना लिखित रूप में आपको ना मिले, तो पॉइंट कोई मिस ना करें तो आप उसके लिए डाल दीजिएगा, आपका क्लास नोट्स रहेगा। दूसरा, टेस्ट सीरीज में हम लोग सिस्टमैटिकली चलेंगे, क्रमबद्ध तरीके से चलेंगे, और ऐसे स्थिति में भी, ऐसे स्थिति में भी बच्चों जो भी आपके टेस्ट सीरीज का जो स्टेटमेंट होगा उसको भी अपने व्यवस्थित रूप में क्लास नोट्स में डाल दीजिए। और कोशिश ये कीजिए कि हर एक टॉपिक को कम से कम 10 बार रिवाइज कीजिए, हर एक टॉपिक को कम से कम आप 10 बार रिवाइज कीजिए। तो चलिए इसी के साथ हम लोग आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। आज के सेशन जो स्टार्ट करना है इसको हम लोग दो भाग में विभाजित किए हैं। We have divided, we have divided the first session into two classes.
अब इसमें क्या होगा कि पहला हम लोग बुनियादी सूचना देखेंगे भारत के बारे में, जो कि एक भारतीय होने के नाते, जो कि एक भारतीय होने के नाते आपको जानना चाहिए। दूसरा ये हो गया आपका इंडिया का, इंडिया का बेसिक इंफॉर्मेशन, इंडिया का बेसिक इंफॉर्मेशन। और दूसरा है कि आपके देश को इंडिया भी बोला जाता है, भारत भी कहा जाता है और हिंदुस्तान भी कहा जाता है। तो इसका ऐतिहासिक, राजनीतिक क्या महत्व है, आपके पूरा पुराण में क्या व्याख्या है, इसके बारे में हम लोग देखेंगे। और एक और कॉन्सेप्ट है, वो है बच्चों ग्रेटर इंडिया का, वो है बच्चों ग्रेटर इंडिया का कॉन्सेप्ट, जिसको कि हम लोग ग्रेटर आप भारत कह सकते हैं या बृहद भारत का कॉन्सेप्ट भी हम लोग देखेंगे। तो इस तरह से आपका जो पहला सेशन है वो आपका विभाजित होगा। और इसी तरह बिहार में भी हम लोग बुनियादी सूचना, बेसिक इंफॉर्मेशन, और फिर बिहार को भी हम लोग क्रमबद्ध तरीके से देखेंगे, सिस्टमैटिकली, सीरियली हम लोग बिहार को भी देखेंगे। तो चलिए ईश्वर का नाम लेते हुए हम लोग अपना पहला क्लास जो है, पहला सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो पहला सेशन है वो है इंडिया का बेसिक इंफॉर्मेशन, इंडिया का basic information, India basic information, Bharat के बारे में मूलभूत जानकारी, यानी कि, यानी कि बच्चों कि as an Indian, as an Indian Bharat, भारतीय होने के नाते आपको क्या-क्या जानना चाहिए। तो चलिए इसी पे हम लोग चलते हैं। आधिकारिक रूप से, ऑफिशियली, आधिकारिक रूप से आपके देश को भारत गणराज्य कहा जाता है। ऑफिशियली जो है, officially India is known as Republic of India. आधिकारिक तौर पे भारत को, यानी इंडिया को, यानी हिंदुस्तान को भारत गणराज्य का नाम दिया जाता है। कभी-कभी आप लोग नाम सुनते होंगे भारतवर्ष। भारतवर्ष कभी-कभी आप लोग नाम सुनते होंगे भारतवर्ष। तो इसमें वर्ष का मतलब क्या होता है? वर्ष का मतलब होता है, वर्ष का मतलब होता है महाद्वीप, वर्ष का मतलब होता है कॉन्टिनेंट। कहने का मतलब है कि भारतवर्ष यानी भारतीय महाद्वीप, और यहीं से कॉन्सेप्ट आया है आपका भारतीय उपमहाद्वीप या इंडियन सबकॉन्टिनेंट। तो कभी-कभी आप देखेंगे इतिहास में भारतवर्ष जो है लिखा रहता है, तो भारतवर्ष जो है ये आपका देश का सांस्कृतिक व्याख्या है। It is the cultural interpretation. If you have to denote this country in terms of culture, means तब आप इस देश को भारतवर्ष कहेंगे, या जो है भारतीय जो है भारतीय उपमहाद्वीप को सांस्कृतिक रूप से जब और सब जगह से अलग किया जाता है तो भारतवर्ष का संज्ञा दिया जाता है। और यहीं से एक और कॉन्सेप्ट उठ के आता है जिसको कि हम लोग ग्रेटर इंडिया या बृहद भारत कहते हैं। आज भी आप थाईलैंड में जाएंगे, आज भी आप मलेशिया में जाएंगे, आज भी आप लाओस में जाएंगे, आप यहाँ आज, आज आप इंडोनेशिया भी जाएंगे तो वहाँ इंडियन सब कॉन्टिनेंट के जगह जो है ग्रेटर इंडिया यानी कि बृहद भारत का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल किया जाता है। तो भारत को रिपब्लिक ऑफ इंडिया आधिकारिक रूप से कहते हैं, भारत गणराज्य इसका आधिकारिक नाम है, और जो ऐतिहासिक व्याख्या है या कल्चरल जो इंटरप्रिटेशन है उसको हम लोग जो है भारतवर्ष के नाम से भी जानते हैं। इंडिया जो भारत है ये कहां स्थित है? ये आपके दक्षिण एशिया में स्थित है। कहने का मतलब भारत जो है ये साउथ एशिया में स्थित है। भारत जो है दक्षिण एशिया में, दक्षिण एशिया में स्थित एक <coughs> देश है। <coughs> अब समझ, अब सुनिए, दक्षिण एशिया का मतलब क्या होता है? What do you mean by South Asia? तो साउथ एशिया में, दक्षिण एशिया में कुछ देश आते हैं, जैसे कि पहला देश है अफगानिस्तान। पहला देश है अफगानिस्तान।
दूसरा देश है आपका बांग्लादेश, दूसरा है आपका बांग्लादेश। तीसरा है आपका भूटान, तीसरा है आपका भूटान। चौथा है आपका भारत और पांचवा है मालदीव्स, पांचवा है मालदीव्स। और आपका छठा है नेपाल, आपका छठा है नेपाल। आपका सातवां है पाकिस्तान, आपका सातवां है पाकिस्तान। और आठवां है श्रीलंका, आठवां है श्रीलंका। तो कुल मिला के आठ देश दक्षिण एशिया में आते हैं। साउथ एशिया का मतलब है कि इन आठों देश के बारे में हम लोग जिक्र कर रहे हैं, इन आठों देश के बारे में हम लोग जिक्र कर रहे हैं। चार अक्टूबर को जो आपके आईएएस का पीटी का एग्जाम हुआ था उसमें भी साउथ एशिया के देशों का के आधार पर एक क्वेश्चन था। आप लोग जो परीक्षा आप लोग दिए हुए हैं तो जानते होंगे। अब चलिए, अब इसमें हम लोग देखते हैं मैप पे कि कौन-कौन सा देश दक्षिण एशिया में आता है। तो पहला देश आपका ये है, ये है आपका पहला देश जिसको कि आप अफगानिस्तान के नाम से जानते हैं। उसके बाद आपका ये देश आता है जिसको कि आप पाकिस्तान के नाम से जानते हैं। और ऑब्वियसली ये है आपका भारत, ये है आपका भारत, ये है आपका भारत। तो इंडिया जो है ये आपका तीसरा देश हुआ। यहाँ पे है आपका नेपाल, यहाँ पे है आपका नेपाल, ये है आपका भूटान, ये है आपका बांग्लादेश, ये है आपका श्रीलंका, ये है आपका श्रीलंका, और ये है आपका यहाँ पे आपका है मालदीव्स, यहाँ पे है आपका मालदीव्स। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ देश साउथ एशिया में आते हैं। तो यदि हम लोग दक्षिण एशिया के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपका आठ देश है। तो भारत जो है ज्योग्राफिकली भौगोलिक रूप से दक्षिण एशिया में स्थित एक देश है। यहां तक समझ में आया बच्चों? यहां तक समझ में आया स्टूडेंट्स? यहां तक यदि समझ में आया तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। आप लोग आंसर करें बच्चों, यस या नो में, यानी कोई इंक्वायरी है तो पूछिए। यहां तक समझ में आया तो विल गो अहेड। यहां तक समझ में आया बच्चों? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे हम लोग बढ़ते हैं कि आपका जो भारत है, आपका जो भारत है ये सेकेंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री है। कहने का मतलब चीन के बाद, चीन के बाद, चीन के बाद भारत, भारत दूसरा, दूसरा सबसे, दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला, अधिक आबादी वाला देश है, सबसे अधिक आबादी वाला देश है। तो India is the second most populous country after China. India is the second most populous country after China. चीन के बाद दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला देश आपका भारत है। इसके अलावा, इसके अलावा भारत, भारत का एक और देखेंगे आप कि भारत जो है, भारत, भारत, भारत विश्व में, विश्व में सबसे अ-, सबसे, सबसे अधिक आबादी वाला, सबसे अधिक, सबसे अधिक आबादी वाला, आबादी वाला लोकतंत्र है। तो ये सबसे महत्वपूर्ण बच्चों, क्योंकि इंडिया यदि हम लोग पॉपुलेशन के आधार पर देखें, यदि आप जनसंख्या के आधार पर देखेंगे तो India is the most populous, India is the most populous democracy in the world. India is the most populous, most populous mean सबसे ज्यादा जनसंख्या वाला लोकतांत्रिक देश है। सबसे ज्यादा most populous democracy in the world, most populous democracy in the world. यदि हम लोग जनसंख्या के आधार पे और लोकतांत्रिक प्रणाली के आधार पर भारत को यदि हम लोग श्रेणी दें तो भारत जो है सबसे अधिक सबसे अधिक आबादी वाला लोकतंत्र है, विश्व में सबसे अधिक आबादी वाला लोकतंत्र है। India is the most populous democracy in the world. अब यदि, अब यदि बच्चों, यदि हम लोग भारत की आकार की बात करें, यदि साइज ऑफ द कंट्री है ना, यदि हम लोग भारत की आकार ऑफ द, अ, साइज के बारे में बात करें, यदि हम लोग भारत का आकार यानी क्षेत्रफल के आधार पर, एरिया के आधार पर आप बात करेंगे, यदि आप क्षेत्रफल के आधार पर बात करते हैं, यदि क्षेत्रफल का श्रेणी बनाते हैं, यदि हम लोग एरिया का श्रेणी बनाते हैं, तो भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। India is the seventh largest country in the world. अब इसमें बच्चों एक कैच है, इसको समझिए, इसमें एक आपका कैच है। तो इसमें समझिए कि सबसे, सबसे जो है, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा जो आपका पॉपुलेशन है वो है आपका रशिया में, रूस में। उसके बाद आता है आपका कनाडा, उसके बाद आता है आपका कनाडा। एक लाइट ऑफ कीजिए तो दो सेकंड के लिए। उसके बाद आता है आपका कनाडा। यदि हम लोग जला दीजिए क्षेत्रफल की बात करें, यदि हम लोग एरिया की बात करें, तो भारत जो है सातवां सबसे बड़ा देश है। आकार के आधार पे रूस आपका नंबर वन है, दूसरा है कनाडा, दूसरा है कनाडा। अब तीसरे स्थान पे बच्चों, तीसरे स्थान पे आप देखेंगे कि कहीं-कहीं अमेरिका का नाम भी है। तीसरे स्थान पे अमेरिका भी है और कहीं-कहीं आप देखेंगे चीन भी है। कहीं-कहीं अमेरिका भी है और कहीं-कहीं चीन भी है। तो ऐसा क्यों है? आप देखेंगे बहुत सारा डाटा में कि चीन को भी तीसरा सबसे बड़ा देश माना गया है और यूएसए को भी सबसे बड़ा जो है तीसरा सबसे बड़ा देश माना गया है। अब ये ऐसा क्यों होता है? Why is it so? ये बच्चों इसलिए होता है, ये इसलिए है कि जब आप डिपेंडेंट कंट्रीज, जब आप अधीनस्थ देश को जोड़ते हैं, जैसे यदि चीन में आप यदि तिब्बत को जोड़ेंगे, चाइना में यदि तिब्बत को जोड़ेंगे, और इस तरह से बहुत सारे देश हैं जो कि अधीनस्थ देश हैं चीन के, तो ऐसे स्थिति में चीन जो है नंबर तीन पे है। लेकिन यदि आप, यदि आप अधीनस्थ देश को नहीं जोड़ेंगे, डिपेंडेंट कंट्रीज को नहीं जोड़ेंगे, तो तीसरे स्थान पे आपका यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका होता है, अमेरिका का संयुक्त राज आता है। तो तीसरे चौथे पोजीशन का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर कर लीजिए कि पहले पोजीशन पे है रूस, दूसरे श्रेणी पे है आपका कनाडा, और तीसरा श्रेणी यदि अधीनस्थ देश को इंक्लूड करेंगे तो तीसरे श्रेणी पे चीन है। यदि अधीनस्थ देश को नहीं आप सम्मिलित करेंगे, डिपेंडेंट कंट्रीज को नहीं सम्मिलित करेंगे, तो थर्ड स्टेज पे, थर्ड स्थान पे, तीसरे स्थान पे आपका यूएसए है। यदि यूएसए तीसरे स्थान पे आता है तो चीन हो जाएगा चौथे स्थान पे, और पांचवें स्थान पे आपका है ब्राजील, पांचवें स्थान पे है ब्राजील, और छठे स्थान पे है आपका ऑस्ट्रेलिया, और छठे स्थान पे है आपका ऑस्ट्रेलिया, और इंडिया जो है ये सातवें स्थान पे है। तो India is the seventh largest country of the world. Bharat जो है विश्व का सातवां, विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। तो भारत जो है विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। क्लियर दिखाई दे रहा है बच्चों? बोर्ड पे क्लियर दिखाई दे रहा है ये सब कुछ, हम्म, है ना? तो चलिए अभी यहां तक समझ में आया तो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। यहां तक समझ में आया बच्चों तो आगे हम लोग चलते हैं, आगे हम लोग चलते हैं बच्चों। तो अब देखिए थोड़ा सा, थोड़ा सा हम लोग, थोड़ा सा हम लोग पड़ोसी देश पे चलते हैं, भारत के नेबरिंग कंट्रीज पे चलते हैं। Let's have a glimpse on India's neighbouring countries. Bharat के पड़ोसी देश पे हम लोग चलते हैं। सावधानी बरतना यह है बच्चों कि इस सेक्शन पे, इस सेक्शन पे आपके टेस्ट सीरीज में भी क्वेश्चन रहेगा। भारत के पड़ोसी देश पे आपके टेस्ट सीरीज पे भी क्वेश्चन रहेगा। तो जो हम लोग डिस्कशन अभी करेंगे उसका जो नोट्स आपको दे दिया जाएगा और आप भी एक अपना नोट्स बना लीजिए, लेकिन जो टेस्ट सीरीज में इस पे जो क्वेश्चन आएगा उसके स्टेटमेंट को भी इस नोट्स में लिख लीजिए। तो अब देखिए कि यह है भारत का मैप। भारत का मैप दिखाई दे रहा है बच्चों आप लोगों को?
दोनों ग्रुप के बच्चों को इंग्लिश मीडियम, हिंदी मीडियम दोनों बच्चों को दिखाई दे रहा है भारत का मैप। तो देखिए, ये जो भाग देख रहे हैं आप, ये जो भाग देख रहे हैं ये है आपका अरब सागर, ये है आपका अरब सागर, इंग्लिश में बोले तो अरेबियन सी, ये है आपका अरब सागर। और ये सेक्शन को यदि बात करें आप, ये सेक्शन की बात करें तो ये है आपका बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, जिसको कि इंग्लिश में आप बे ऑफ बंगाल कहते हैं, ठीक है। और नीचे यहां पे इस पोर्शन में बच्चों, यहां पे, यहां पे ये है आपका, ये है आपका हिंद महासागर, जिसको कि आप इंडियन ओशन के नाम से जानते हैं, जिसको कि आप इंडियन ओशन के नाम से जानते हैं। तो दक्षिण में, भारत के दक्षिण में आपका हिंद महासागर है। भारत के दक्षिण में आपका हिंद महासागर है। तो अब देखिए, यदि हम लोग बात करें तो अरब सागर की स्थिति क्या है भारत से? अरब सागर की स्थिति है दक्षिण पश्चिम। अरब सागर की स्थिति है भारत से दक्षिण पश्चिम, साउथ वेस्ट। पश्चिम नहीं बच्चों, अरब सागर की भारत के साथ स्थिति है दक्षिण पश्चिम, साउथ वेस्ट। और बंगाल की खाड़ी की स्थिति क्या है? बंगाल की खाड़ी की स्थिति क्या है? तो ये है आपका साउथ, साउथ ईस्ट, जिसको कि आप हिंदी में दक्षिण पूर्व कहेंगे। So Bay of Bengal lies on the south east of India. Bengal की खाड़ी भारत के दक्षिण पूर्व में स्थित है। ठीक है बच्चों, अब देखिए, अब आप बात करें, अब आप बात करें इस पोर्शन का। अब हम लोग बात करते हैं इस पोर्शन का, जिसको कि हम लोग हिंद महासागर कहते हैं या इंडियन ओशन कहते हैं। तो इंडियन ओशन, इंडियन ओशन इंडियन ओशन जो है आपका जो हिंद महासागर है, हिंद महासागर जो है ये आपका, ये आपका कहाँ स्थित है? तो हिंद महासागर जो है आपके भारत के दक्षिण में स्थित है। हिंद महासागर भारत के दक्षिण में स्थित है। यहां तक समझ में आया बच्चों? यहां तक समझ में आया? अब ये चीज इंपॉर्टेंट आपके लिए क्यों है, ये चीज आपके लिए जानना क्यों जरूरी है? क्योंकि याद होगा कि आपके आईएएस में भी ये क्वेश्चन आया था कि सियाचिन ग्लेशियर के पश्चिम में, उत्तर में, पूर्व में क्या है। इसीलिए ज्योग्राफिकल लोकेशन, भौगोलिक स्थिति जानना बहुत जरूरी है। अब देखिए बच्चों, अब हम लोग आगे चलते हैं। यदि आप आगे चलेंगे तो देखेंगे कि, देखेंगे बच्चों, यदि हम लोग आगे चलते हैं, यदि हम लोग आगे चलते हैं, भारत के पाकिस्तान, ये आपका पाकिस्तान है, ये आपका पाकिस्तान है। तो भारत के पश्चिम में, भारत के पश्चिम में आपका क्या है? अफ, सॉरी, भारत के पश्चिम में आपका पाकिस्तान है, आपका अफगानिस्तान है। भारत के पश्चिम में आपका पाकिस्तान है और अफगानिस्तान है। भारत के उत्तर में क्या है? भारत के उत्तर में, भारत के उत्तर में, भारत के नॉर्थ में कौन-कौन सा देश है? Which country lies to the north of India? तो ये आपका हो गया, ये पोर्शन हो गया आपका चीन, ये पोर्शन हो गया आपका चीन, ये हो गया आपका भूटान, ये हो गया आपका भूटान, और ये हो गया आपका नेपाल, ये हो गया आपका Nepal. So if the question comes which of the countries lies to the north of India, तो ऐसे स्थिति में आपका आंसर होगा चाइना, नेपाल और भूटान। यदि आपका क्वेश्चन है कि कौन-कौन सा पड़ोसी देश भारत के उत्तर में स्थित है, तो इसका आंसर आपका तीन है। इसका आंसर आपका तीन है, चाइना, नेपाल और भूटान। चाइना, नेपाल और Bhutan means China, Nepal and Bhutan, they lie, they lie to the north of, they lie to the north of India. ठीक है बच्चों, अब आगे हम लोग देखते हैं कि यहां पर आपका ये जो पोर्शन देख रहे हैं, ये जो भाग देख रहे हैं, ये है आपका म्यांमार, ये है आपका म्यांमार। और ये जो पोर्शन देख रहे हैं बच्चों, ये जो भाग देख रहे हैं, ये है आपका बांग्लादेश, ये है आपका बांग्लादेश। तो भारत से ये क्या है? ये ईस्ट में है, ये भारत से ये पूर्व में है। So these countries, Myanmar and Bangladesh, they are the countries that lie to the east of our country. तो हमारे देश के, हमारे देश के पूर्वी भाग में कौन-कौन से पड़ोसी देश हैं? तो वो आपका दो हो जाता है बच्चों, वो है, एक है आपका बांग्लादेश, एक है आपका बांग्लादेश और दूसरा है आपका म्यांमार, दूसरा है आपका म्यांमार। तो ये दो देश जो हैं जो यहाँ पे पूर्व में स्थित हैं। दिखाई दे रहा है बच्चों? यहां तक समझ में आया स्टूडेंट्स? यहां तक समझ में आया स्टूडेंट्स? यहां तक बच्चों समझ में आया? यहां तक समझ में आया? तो चलिए दूसरा हम लोग जो महत्वपूर्ण बात करते हैं, दूसरा हम लोग महत्वपूर्ण बात करते हैं। यहां तक समझ में आया तो आगे बढ़ते हैं। यहां तक समझ में आया स्टूडेंट्स तो लेट्स प्रोसीड। यहां तक समझ में आया बच्चों तो लेट्स प्रोसीड। चलिए तो अब देखिए हम लोग बात कर रहे थे पड़ोसी देश में पाकिस्तान, आपका अफगानिस्तान, आपका चीन, ये है आपका नेपाल, ये है आपका भूटान, ये है आपका म्यांमार, म्यांमार, और ये है आपका बांग्लादेश, ये है आपका।